घरेलू प्रभाग में मसूर, मूंग एवं चना का उत्पादन घटने से बांग्लादेश में वित्त वर्ष 2023 के दौरान इसके आयात में बढ़ोतरी हुई। हालांकि बांग्लादेश को भी डॉलर के अभाव का गंभीर संकट झेलना पड़ रहा है, जिससे विदेशी मुद्रा का भंडार काफी घट गया है, मगर फिर भी वहां आवश्यक वस्तुओं के आयात पर भारी भरकम राशि खर्च हो रही है। आयात पर निर्भरता बढ़ने से बांग्लादेश के घरेलू बाजार में आवश्यक चीजों का दाम ऊंचा चल रहा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दलहनों के दाम में अस्थिरता बनी हुई है। समीक्षकों का कहना है कि सरकार को घरेलू बाजार की मांग एवं जरूरत की सावधानी से समीक्षा करके इन दलहनों का उत्पादन बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार बांग्लादेश में मसूर का उत्पादन वर्ष 2022 के 2.08 लाख टन से 23,000 टन घटकर 2023 में 1.85 लाख टन के करीब रह गया। इससे पूर्व वहां 2021 में 2.58 लाख टन एवं 2020 में 2.60 लाख टन मसूर का उत्पादन हुआ था। चना का उत्पादन भी वर्ष 2022 के 490 टन से गिरकर 2023 से 290 टन तथा मूंग का उत्पादन 2.83 लाख टन से गिरकर 2.78 लाख टन पर सिमट गया। इसके फलस्वरूप वहां दलहनों के आयात में बढ़ोतरी हो गई। समीक्षाधीन अवधि के दौरान बांग्लादेश में मसूर का आयात चार दशमलव तीन छह लाख टन से बढ़कर पाँच दशमलव दो दो लाख टन तथा मूंग का आयात पैंतालीस हजार टन से उछलकर एक दशमलव शून्य सात लाख टन पर पहुंच गया। दूसरी ओर चना का आयात वर्ष 2022 के तीन दशमलव सात छह लाख टन से कुछ घटकर वर्ष 2023 में तीन दशमलव शून्य दो लाख टन रह गया। कृषि विस्तार विभाग के अनुसार बांग्लादेश में कई देशों से बड़े पैमाने पर दलहन का आयात होता है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, कनाडा एवं म्यांमार मुख्य रूप से शामिल है। Bureau report, market times TV.